जब पुरुष निश्चित लड़की को किसी परिवार से चुनता है उसे सुन्दर्ता पर भरोसा नहीं करना चाहिए क्योंकि सुन्दर्ता धोका है और सुन्दर्ता आदूनिक संसार की सुन्दर्ता शैतान की है ओ, मैं वहाँ बाहर यह सुन पाता हूँ यह एक परचारक से साधान रहो मैं यह कहता हूँ, यह पृत्वी पर की चीजें, जो कि सुन्दर कहलाती है यह बिलकुल शैतान की है मैं यह आपको सिद्ध कर दूँगा इस टिपड़ी के उजियाले में आईए हम परमेश्वर के पवित्र वचन को यह देखने के लिए खोजएं कि यह सही है या नहीं यदि आप में कुछ इस्त्रिया सुन्दर होना चाहती है तो देखें यह कहां से आया है आरम में हम पाते हैं कि शैतान बहुती सुन्दर था जब तक उसने दूटों को धोका नहीं दिया और वो सब सर्दूतों में सबसे अधिक सुन्दर था यह दिखाता कि यह शैतान में था नीती वचन में कहा सुलिमान ने कहा सुन्दर ता वेर्थ है यह ठीक है पाप सुन्दर है निश्चे ही यह आकरशक है मैं यहाँ आपसे यह कहना चाहता हूँ और पूछना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि कुछ मिल्टों में आप इस पर ध्यान दे समसंसार की सब जातियां पक्षी और पशू मनिश्य को छोड़ हम पशू जीवन में यह पाते हैं कि वो नर ही होता है जो सुंदर होता है और मादा नहीं यह क्यों है हिरन को देखिए वो सुंदर बड़ा नर हिरन सींगों के साथ और छोटी खचर सी हिरनी मुर्गी में देखिए वो छोटी धबेदार मुर्गी और वो बड़ा सुंदर पंकदार कलेंगीदार मुर्गा कहीं भी कोई भी मादा नहीं जो अनेतिक हो सकती हो सिवाए इस तरी के आप कुट्यों को भूड कहते हैं आप सुर को गंदा कहते हैं परंतु नेतिकता में वे आदे दरजन फिल्मी सितारों से अधिक नेतिक हैं जो वहाँ है वे नेतिकता को छोड़ और कुछ नहीं हो सकते और इस तरी ही ऐसी थी जो भरस्ट होने के लिए बदली गई ये ठीक है देखिए सुन्दरता से कहा ले गई अब हम इसलिए ये पाते हैं किस तरिया सुन्दरता में बढ़ रही है आप पर ब्रैन को लीजिए कभी आपने उसका चितर देखा है वो अमरीका की महाल सुन्दरी समझी जाती थी कोई भी ऐसा विद्धियाले नहीं जहां किसी भी विद्धियाले का बालक जो की पिछली लैन में बैटा हो और उसके पास उसका चितर ना हो क्या आपने जाना कि ये इसी तरह से ही होना है क्या आपको मालम हुआ कि बाइबल कहती है इसी तरीके से ये होने जा रहा है क्या आप जानते हैं कि आरभ में पतन इस तरी के दोरा आया और पतन अंत भी इसी प्रकार से होने जा रहा है इस तरही आदिकार प्राप्त कर रही है और पुरुष पर अपनी आग्या चला रही है और वगेरा वगेरा क्या आपको मालूम है कि पवित्र शास्त्र ये कहता है आप जानते हैं जिस दिन वो पुरुषों के कपड़े पहनती और बाल कटाती है ये सारी बाते परमेश्वर के वचन के विरुद है आप जानते हैं कि वो कलीश्या का प्रतिर निधित्व करती है आप ध्यान दें कि इस तरही है क्या कर रही है और आप देखेंगे कि कलीश्या क्या कर रही है ये बिल्कु सही है अब ये ऐसे ही सकते है जैसे कि परमिशर का वचन सकते है कोई भी मादा ऐसी नहीं बनी जो कि इस तरी के तरह नीचे गिर सकती है और तथापी उसके द्वारा उसको उसमें से निकाल कर बनाया वो मूल सुरिष्टी में नहीं थी बाकी सारी मादाएं मूल सुरिष्टी में हैं चड़िया नर और मादा चौपाए नर और मादा परम तो मनुशर का जीवन परमिश्वन ने केवल मनुशर बनाया और उसने उसे उसमें से लिया इस तरही मनुशर का उप उत्पादन है क्योंकि परमेश्वर ऐसी चीज़ स्थापित नहीं कर सकता था पवितर शास्तर में ढूंड़िये ये बिलकु सत्य है परमेश्वर नहीं शरीमान उसकी मूल रचना से वो बाहर रखी गई थी परंतो यदि वो अपने को ठीक रखे तो पुरुष से भी बड़ा इनाम उसके लिए है इस तरही परखने वाली सिती में ही रखी गई है उसके दोवारा मिर्तु आई और वो सारी मिर्तियों के लिए दोशी है परंतो परमेश्वर नहीं फिरकर एक और को फिर से जीमान लाने के लिए प्रयोग किया अपने पुत्र को इस तरही के दोवारा लाया एक आग्याकारी परंतो एक बुरी उनमें खराब है जैसे नीच वो हो सकती है और कोई नहीं हो सकता करा कर दोड़िया उनमेश्या लाए ALL कर अपमेश्या कह बंसा हुआ ढुरी ॹтов Всё कर दोड़रा लाए वो 6ला कुरी अपने हुआर लाए